नमस्कार, Jai Shri Radhe. मैं हूं आपके साथ dr Karishma Kaushikk और आप सभी दर्शकों का हमारे चैनल इंद्रजाल बाय dr Karishma Kaushikk में बहुत बहुत स्वागत है। इस चैनल को आप देख रहे हैं तो like, comment, share, follow, subscribe जरूर कर दें और साथ ही साथ कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको हमारी वीडियोस कैसी लगती हैं। और साथ ही साथ आज बहुत ही खास विषय पे बात करेंगे। आज हम बात करेंगे Surya grahan की। Surya grahan जो है इस बार पहला Surya grahan 2023 का पड़ रहा है 20 अप्रैल 2023 को। और ये जो ग्रहण होगा ये पहला Surya grahan है। हालांकि भारत में ये नज़र नहीं आएगा, मगर जब भी ग्रहण पड़ता है तो इसका प्रभाव आपको हर क्षेत्र में हर जगह देखने को नज़र आता है। वहीं पर अगर देखा जाए तो ये ग्रहण 20 अप्रैल 2023 को होगा और सुबह सात बज के चार मिनट से शुरू होकर के समाप्त होगा दोपहर में बारह बज के अट्ठाईस मिनट पे। कुल अवधि जो इसकी रहेगी वो रहेगी पाँच घंटे की, लगभग साढ़े पाँच घंटे की हम कह सकते हैं। तो इस समय पर आप लोगों को खास तौर से ध्यान रखने की आवश्यकता है। हालांकि भारत में नजर नहीं आएगा। अगर आप इस वीडियो को भारत में देख रहे हैं तो बिल्कुल भी आप चिंता ना करें, क्योंकि मंदिर के कपाट खुले रहेंगे, सूतक काल को मान्यता नहीं दी जाएगी, क्योंकि भारत में ग्रहण नहीं नजर आएगा। ये जो ग्रहण नजर आएगा ये अंटार्कटिका, ऑस्ट्रेलिया, एशिया और साथ साथ हिंद महासागर, प्रशांत महासागर, चाइना, ताइवान, इन सारी जगहों पर इसके नजर आने की पूर्ण रूप से संभावना है। हाल ही में आपने देखा होगा भूकंप आ रहे हैं, अफगानिस्तान में बहुत सारी ऐसी चीज़ें हो रही हैं, भूकंप आ रहे हैं, जिस वजह से हमारे इंडिया तक ये चीज़ें पहुंच रही हैं। तो डेफिनेटली इसका प्रभाव हमारी प्रकृति पे ज़रूर पड़ेगा। और साथ साथ जब ये ग्रहण पड़ेगा तो इसके बाद जो है अधिक गर्मी पड़ने की संभावना, प्राकृतिक आपदाओं की संभावना, किसी क्षेत्र में आपको बहुत ज़्यादा बारिश देखने को मिलेगी, किसी क्षेत्र में आपको बहुत ज़्यादा गर्मी देखने को मिलेगी, सूखा पड़ सकता है, इस समय पर भूकंप बहुत अधिक आ सकते हैं। इसके अलावा बहुत सारी ऐसी चीज़ें आपको देखने को मिलेंगी। इस समय पे आपको उथल पुथल देखने को भी मिल सकती है राजनीतिक क्षेत्र में। साथ साथ आपको अलग अलग विवाद पे भी इस समय पर आपको न्यूज़ सुनने को मिल सकती हैं, एक्सीडेंट्स बढ़ सकते हैं इस दौरान। तो कहीं ना कहीं ये चीज़ें इस समय पे हो सकती हैं। इस ग्रहण का प्रभाव जो है सबसे अधिक मेष राशि पे पड़ेगा, क्योंकि मेष राशि के जो जातक हैं उनकी ही कहीं ना कहीं राशि में लग रहा है ये ग्रहण। और साथ ही साथ मेष राशि के लिए इस समय पर थोड़ा सा जो है मुश्किलों का सामना करना पड़ सकता है। बाकी अगर देखा जाए तो इस समय पर मेष राशि की हम बात करें तो इन लोगों को बहुत ज़्यादा उतार चढ़ाव का सामना करना पड़ सकता है। स्वास्थ्य को लेकर के परेशानी हो सकती है, या फिर अगर देखा जाए तो धन को लेकर के परेशानी हो सकती है। तो इस तरह की परेशानियां चलेंगी। बाकी कौन सी राशियों के लिए परेशानी रहेगी ये सभी अपडेट्स आपको मेरे चैनल पे इंद्रजाल dr Karishma Kaushikk पे मिलेंगी। तो उसको आप like, comment, share, follow, subscribe जरूर करें। shorts आप देखिए, क्योंकि shorts में बहुत कुछ आपके लिए मैं लेकर के आती हूँ, आपके लिए छोटे छोटे टिप्स लेकर के आती हूँ और कौन सी राशियों पर इसका बुरा प्रभाव पड़ सकता है ग्रहण का, वो भी आपको shorts में ही देखने को मिलेगा और साथ साथ आपके लिए एक वीडियो भी हम ज़रूर लेकर के आएंगे। तो वापस आते हैं ग्रहण पे। तो सूर्य ग्रहण के ठीक पंद्रह दिन बाद जो है चंद्र ग्रहण देखने को मिलेगा, जिस वजह से काफ़ी हद तक जो है चेंजेस आएंगे लोगों की लाइफ में। इस साल अगर कुल मिलाकर के हम देखें तो चार ही ग्रहण हैं और बैक टू बैक ग्रहण है। अभी अप्रैल में ग्रहण है सूर्य का, फिर बैक टू बैक जो है पंद्रह दिन बाद ही यानी एक ही पखवाड़े में चंद्र का ग्रहण है मई स्टार्टिंग में, और इसके बाद जो है अक्टूबर में ग्रहण पड़ेगा सूर्य का, उसके पंद्रह दिन बाद हमें फिर से चंद्र ग्रहण देखने को मिलेगा। तो ऐसे कोई घबराने की बात नहीं है, मगर हाँ, जब भी कोई ग्रहण पड़ता है तो वो सोलर सिस्टम पे उसका प्रभाव ज़रूर पड़ता है, हमारी ज़ोडिएक बेल्ट यानी हमारी बारह राशियों पर पड़ता है। इस वजह से हर एक व्यक्ति पर उसका प्रभाव आता है, चाहे क्षेत्र में दिखे या ना दिखे। तो क्या उपाय करने हैं, कौन सी राशियों पर इसका अच्छा प्रभाव पड़ेगा, कौन सी राशियों पर इसका बुरा प्रभाव पड़ेगा, कौन से मंत्रों का जाप करना है, इन सभी चीज़ों को देखने के लिए बने रहिए हमारे चैनल इंद्रजाल के साथ। Like, comment, share, follow, subscribe करना ना भूलें हमारे चैनल को। नमस्कार, Jai Shri Radhe.